नमस्कार आप देख रहें इंडियन प्राइम न्यूज और मैं आपके साथ विजया दो तो चलते इस वक्त की बड़ी खबर क्यों वित्मंतरी निन्वला सीता रमर आम बजड पेस कर रही हैं इस दोरान 2021 के लिए उन्होंने रेलवे से दुड़क काई एलान किये हैं सबसे पहले तो उन्होंने एक लागता सजार पच्पन करोड रुपए रेलवे के लिए आवंटित किये हैं इसके अलावा सीता रमर ने रेलवे के लिए रेल योजना 2030 के बारे में भी जानकारी दी है जिसका उद्देस मेकिन इंडिया को सच्छम करने के लिए उधोक के लिए लोजिस्टिक लागत में कमी लाना बताया गया हैं वही उनों ने इस दोरान बताया कि बिजली से चलने वाली ट्रेन के लिए दारा बढ़ाया जाएगा उनोंने बज़ट भासर में बताया कि 46,000 किलोमेटर रेलवे लाइन पर ट्रेन बिजली से दोड़ेगी इसके अलावा उन्होंने कहा कि नैसनल रेल प्लान 2030 के ड्राउट पर तेजी से काम किया जा रहा है उन्होंने जानगारी देते हुए बताया कि देश में सिर्फ एक निर्मार धीन बुलिट ट्रेन पर युजना है जो मुंबई को अहम्दाबास से जोड़ेगी बता दी कि 2017 से पहले आम बजट और रेलouri बजट अलग अलग पेश किया जाता था लेकिन अरून जेटली पहले ऐसे वित्दमंतरी रहे जिनोंने आम बजट और रेलबजट को सनयुक्त रूप से पेश किया उन्होंने एक फरविडी 2017 को ऐसा किया था साथ ही दोनों को अलग-अलग पेशना करती हुए एक ही बजट के समान पेश करने से 92 साल की परंपरा खतम हुई थी वहीं रेलवे बजट के आम बजट में विले के पास से कई बड़ी गोसनाई हुई थी इन में 550 इस्टेशन पर वाइफाई सुरू करने का एलान हुआ था रेलवे ट्रैक के साथ सोलर पावर प्लांट लगाए जाने की बात कही गई थी ब्यूरी पोर्ट आई पियम झाल